रोड बनाने के मामले में अब हम बिल्कुल भी ज़्यादा सेटिस्फाइड नहीं है हमारी करंट टेक्नोलॉजी से। सो मंत्री जी ने यहाँ पर साफ साफ कह दिया है कि इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज लाओ, आइडियाज लाओ। इसके लिए अब National Highways and Infrastructure Development Corporation, इनके साथ मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने एक MOU साइन कर लिया है और यहाँ पर डिस्कवर किए जाएंगे काफी सारे innovative ideas. लेकिन मैं आपको आज इस वीडियो में काफी इंटरेस्टिंग ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजीज बताऊंगा जो कि दुनिया भर में यूज की जा रही है, स्वीडन से लेके अमेरिका, चाइना, जापान, सबके बारे में मैं आपको बताऊंगा और इन सब टेक्नोलॉजीज के बारे में शायद ही आपने कभी सुना होगा। सबसे पहले बात करते हैं फ्रांस की। फ्रांस में सोलर रोड्स बनाए जा रहे हैं। यहाँ पर बेसिकली एक तरह का नेटवर्क इंप्लीमेंट करने का ट्राई कर रही है यहाँ की सरकार by solar powered road. Already Netherlands ने तो सोलर बाइक पाथ्स भी बना डाला है। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं स्वीडन की तरफ, तो स्वीडन भी पूरी तरह से फोरफ्रंट में खड़ा हुआ है। ये तो इलेक्ट्रिक रोड्स डेवलप कर रहे हैं जो कि कंडक्टिव टेक्नोलॉजी को यूज करके आपकी इलेक्ट्रिक व्हीकल को चार्ज कर देंगे चलते चलते ही। इनोवेशन की बात हो रही है और चाइना का जिक्र ना हो ये तो भला हो नहीं सकता। तो चाइना की बात करें तो ये लोग थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी ला रहे हैं रोड कंस्ट्रक्शन में, जहां काफी बड़े बड़े जायंट थ्री डी प्रिंटर्स ये लोग बनाकर रोड कंपोनेंट्स को कंस्ट्रक्ट करना चाहते हैं और इससे जो कंस्ट्रक्शन का काम है वो 40-50% तेजी से किया जा सकता है। फिर यूके की तरफ बढ़े तो ये देश वायरलेस चार्जिंग टेक्नोलॉजी पर काफी ज्यादा एक्सपेरिमेंट कर रहा है। ये चाहते हैं कि इनकी बसें जो चलती हैं वो वायरलेस चार्जिंग टेक्नोलॉजी के तहत फटाफट से चार्ज हो जाए चलते चलते ही। उसके बाद अब चलते हैं यूनाइटेड स्टेट्स, तो यहाँ पर इंटेलिजेंट लाइटिंग सिस्टम टेस्ट किए जा रहे हैं ऑन हाईवे, साथ ही में काफी सारी ढेरों टेक्नोलॉजीज भी यहाँ पर टेस्ट की जाती हैं। वही आगे बढ़ते हैं नेदरलैंड्स की तरफ, तो ये लोग तो बहुत ही ज्यादा इनोवेटिव नया टेक्नोलॉजी ला रहे हैं, एयर प्योरीफाइंग पेवमेंट्स। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना है, किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि ऐसा भी कुछ बन सकता है। ये बेसिकली कुछ इस तरह के पेवमेंट्स डिजाइन करना चाहते हैं जिससे एयर क्वालिटी और ज्यादा सिग्निफिकेंटली इंप्रूव हो, और वो भी रोड कंस्ट्रक्शन में। अब हाँ, मुझे पता है काफी लोग वेट कर रहे होंगे जापान और ऑस्ट्रेलिया के बारे में। तो सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ये काफी ज्यादा इनोवेटिव रोड टेक्नोलॉजीज पर रिसर्च कर रहे हैं, जिसमें प्री फैब्रिकेटेड पेवमेंट सिस्टम ये शामिल है, then smart road technologies. In fact ये लोग ऐसे भी टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहे हैं जहां व्हीकल कम्युनिकेट कर पाएगी टू इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम। फिर finally last but not the least हम बढ़ते हैं जापान की तरफ। अब जापान भी काफी हाई टेक अप्रोच ले रहा है रोड कंस्ट्रक्शन में। इनका फोकस है सेफ्टी और एफिशिएंसी, दैट्स इट, ये दो सबसे बड़ा फोकस। और इसके लिए इन्होंने लाया है अपना इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम, जिसमें काफी advance cameras, automatic incident detection system, फिर ट्रैफिक फ्लो को कैसे इंप्रूव किया जाए, एक्सीडेंट्स कैसे रिड्यूस किया जाए, ये सारी टेक्नोलॉजी आपको इनके इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सिस्टम में मिल जाएगी। सो, ऐसी ही टेक्नोलॉजी हम भी लाना चाहते हैं हमारे देश में। और इन सबसे तो अब आपको पता ही चल गया होगा कि अगर हमने अभी इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज पर फोकस नहीं किया तो कितना पीछे रह सकता है भारत इन सभी देशों से। सो, अगर आपको ये वीडियो ज़रा से भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज के साथ भी, ताकि उन्हें भी पता चले ऐसी ऐसी इनोवेटिव रोड टेक्नोलॉजीज के बारे में।